Welcome to the online class students. आज हम पढ़ने वाले हैं क्लास सिक्स की इंग्लिश का chapter a different kind of school by Edward Wheeler Lucas. एक अलग प्रकार के जो विद्यालय है उसके बारे में हम पढ़ रहे हैं। तो स्टूडेंट्स, इससे पहले वाले पार्ट्स में हमने क्या पढ़ा था कि ये School कैसे अलग है, इधर की जो विधियां हैं वो कैसे अलग है और जो तरीके हैं कैसे कैसे वो जो टीचर है मिस बीम है अलग अलग तरीकों को यूज़ करके जो है बच्चों को पढ़ाती हैं। तो हमने देखा था इन बच्चों का एक एक डे होता है, blind day, lame day, deaf day and dumb day. तो हमने वैसे ही देखा कि हर बच्चे का पूरे सत्र में एक दिन ऐसा आता है। अब यहाँ बता रहे हैं कि उस दिन जो बाकी के बच्चे हैं वो उनकी सहायता करते हैं, उनका मार्गदर्शन करते हैं। इसके बाद जो है मिस बीम उनको ले जाती है लेखक को एक लड़की के पास जिनकी आंखें बंद है, जिनकी आंखों पर पट्टी है। उनसे बात करके वो पूछते हैं क्या मैं तुम्हें कहीं ले जा सकता हूँ। इसके आगे की कॉन्वर्जेशन हम अभी शुरू करते हैं। ओ यस she said, वो बोलती है हाँ मुझे कहीं जाना है। Let's go for a little walk, एक छोटी सी वॉक के लिए अपन चलते हैं। Only you must tell me about things, पर शर्त इतनी है कि तुम मुझे सारी जो चीज़ें हैं उनके बारे में बताओगे। I shall be slow so glad when today is over. और वो ये भी बोल रही है कि मैं बहुत खुश होंगी जब ये आज का दिन जो है फाइनली ख़त्म हो जाएगा। The other bad days can't be half as bad as this. बाकी के जो बैड डेज बोले जाते हैं, लेम डे और म्यूट डे, वो इतने बुरे नहीं होते जितना ये है। Having a leg tied up and hopping about on a crutch is almost fun I guess. अब बोल रहे हैं अगर आपका एक पैर ऊपर बांध दे और क्रच के सहारे अगर तुम्हें हॉप करते हुए चलना पड़े तो वो तो थोड़ा मज़ेदार है। Having an arm tied up is a bit more troublesome. अब तुम्हारा हाथ बांध दे तो उसमें ज़्यादा तकलीफ होगी। Because you can't eat without help, क्योंकि तुम खा नहीं सकते, ठीक है, एंड थिंग्स लाइक that, और बाकी की जो चीज़ें हैं वो नहीं कर सकते। I don't think I mind being deaf for a day. अब यहाँ आगे बोला जा रहा है कि मेरे को नहीं लगता कि मुझे डेफ बनने में यानी कि बहरा बनने में एक दिन के लिए प्रॉब्लम होगी, एटलीस्ट not much, ज़्यादा जो है मुझे मुसीबत का सामना नहीं झेलना पड़ेगा। But being blind is frightening, पर जो है अंधता का जो आप एक्सपीरियंस कर रहे हो वो बहुत ही डरा देने वाला है। My head aches all the time just from worrying that I will get hurt. अब लड़की बता रही है कि मेरा पूरे दिन क्या सर दुखता है, क्यों? क्योंकि मुझे पूरे दिन टेंशन लगी रहती है कि मैं मेरे को कहीं से लग जाएगी, मैं गिर जाऊंगी। अब वो पूछ रही है वेयर आर we now, हम कहाँ हैं? ओ yes she said, let's go for a little walk, only you must tell me about things. I shall be so glad when today is over. The other bad days can't be half as bad as this.
Having a leg tied up and hopping about on a crutch is almost fun, I guess. Having an arm tied up is more troublesome because you can't eat without help and things like that. I don't think I'll mind being deaf for a day. At least not much. But being blind is so frightening. My head aches all the time just from worrying that I'll get hurt. Where are we now? In the playground. अब लेखक उसे बता रहे हैं कि अब हम मैदान में पहुंच चुके हैं। We are walking towards the house. अब हम घर की तरफ चल रहे हैं। Miss Beam is walking up and down the garden with a tall girl. अब बता रहे हैं मिस बीम जो है एक लड़की, लंबी सी लड़की के साथ गार्डन में जो है वॉक कर रही है। What is the girl wearing? अब वो पूछ रही है कि जो लड़की है उसने क्या पहन रखा है, लेखक से वो पूछ रही है। जिस पे लेखक उसे बताते हैं a blue cotton skirt and a pink blouse. एक ब्लू स्कर्ट और एक पिंक टॉप पहन रखा है उस लड़की ने। I think it's Millie. अब वो बोल रही है मिली ही होगी। What colour is her hair? वो बोल रहा है कि वो पूछ रही है कि उनके बाल किस कलर के हैं, तो बोल रहा है बहुत ही लाइट। जिस पे वो बोल रही है कि हाँ वो मिली ही होगी। She is the head girl. There is an old man tying up roses. अब यहाँ बोला जा रहा है, बताया जा रहा है कि एक बूढ़ा आदमी जो है रोजेस को बांध रहा है। Yes that's Peter, he is the gardener, he is hundreds of years old. अब यहाँ बताया जा रहा है कि वो बहुत पुराना है, बहुत सालों से यहाँ काम करा, कर रहा है। वो पीटर है, यहाँ पे गार्डनिंग करता है। ये लड़की बता रही है लेखक को। नेक्स्ट है यहाँ पे and here comes a girl with curly red hair. अब लेखक उसे बता रहे हैं कि अब जो लड़की आ रही है उसके बाल जो है कर्ली है और लाल है। She is on crutches, वो बैसाखी पकड़ के बैठी है। That's Anita, she said. अब वो बता रही है कि ये अनीता है जो इस तरफ आ रही है। And so we walked on, और फिर हम फिर चलने लगे। I discovered that I was ten times more thoughtful than I ever thought I could be. अब इस पे वो बता रहे हैं कि मैं बहुत ही विचारशील बन गया, जितना मैं हो सकता हूँ उससे भी कहीं ज़्यादा। I also realized if I had to describe people and things to someone else, it made them more interesting to me. अब लेखक बोल रहे हैं अगर मुझे कोई चीज़ किसी को समझानी पड़े तो वो चीज़ मेरे लिए भी काफ़ी इंटरेस्टिंग हो जाती है। अब यहाँ बताया जा रहा है when I finally had to leave, अब जब मेरा जाने का समय आया, I told Miss Beam that I was very sorry to go. मैंने मिस बीम को बताया कि मुझे जाना बिल्कुल भी जो है अच्छा नहीं लग रहा। Ah, she replied, then there is something in my system after all. अब यहाँ बोल रही है ओ, उसी से पता चल रहा है कि इस प्रणाली में कुछ तो ऐसी बात है जो चीज़ आपको जाने नहीं दे रही, आपको यहाँ रोक रही है।
अब यहाँ पे हम वापस पढ़ लेते हैं लास्ट की लाइन। और इस प्रकार वो चलते रहे। धीरे धीरे मुझे पता चला कि मैं जितना कल्पनाशील हो सकता था, उससे भी दस गुना ज़्यादा कल्पनाशील हो गया था। मैंने ये भी महसूस किया था कि यदि मुझे अन्य लोगों को वस्तुओं के बारे में बताना हो या समझाना हो तो ये अधिक रुचिकर हो गया था। अब अंततः मुझे वापस जाना था। मैंने मिस बीम को कहा कि मेरा वहाँ से जाने का मन नहीं है, ये बहुत ही दुखी करने वाला विचार है। तब वो क्या जवाब देती है कि तब मेरी कार्य पद्धति में निश्चय ही कुछ खास बात होगी कि आपका जाने का मन नहीं कर रहा। स्टूडेंट्स, इस वाले पार्ट के हम देख लेते हैं वर्ड मीनिंग्स। थिंक का मीनिंग होता है सोचना, टाइंग मतलब बांधना। हमने देखा था कि पीटर जो है रोज की गठरियाँ बाँध रहा था। गार्डन मत, गार्डनर मतलब होता है माली या बागबान। कर्ली मतलब होता है घुंघराले। सो का मीनिंग होता है यह की। ग्रेजुअली का मीनिंग होता है धीरे धीरे। डिस्कवर का मीनिंग होता है किसी नई बात का पता लगाना। अब यहाँ नेक्स्ट है एवर। एवर मतलब कभी। हॉपिंग का मतलब है कूद कूद कर चलना। ऑलमोस्ट का मतलब है करीब करीब। गेस का मतलब होता है अनुमान। बिट का मतलब होता है थोड़ा सा। और ट्रबलसम का मतलब होता है पीड़ादायक या कष्टकर। फ्राइटनिंग का मतलब होता है डरा देने वाला। एक का मतलब होता है दर्द। वरिंग का मतलब होता है चिंता से। वियरिंग का मतलब होता है पहने हुए। तो स्टूडेंट्स इसके क्वेश्चन आंसर देखते हैं हम। What makes the girl's head ache? क्या चीज से लड़की का सिर दुखता है? टेंशन ले लेके कि बार बार कि उसे किसी चीज से लग जाएगी। What proposal did the girl put before the author? Girl ने क्या बोला था, लड़की ने क्या बोला था ऑथर से कि तुम्हें भी कभी ये ट्राई करना चाहिए। What problem do you face when your hand is tied up? ये भी स्टूडेंट्स हमें पैराग्राफ में बताया गया है। निम्न शब्दों के समान शब्द ढूँढने हैं। प्रसन्न का समान शब्द हमने देखा था इस पैराग्राफ में ग्लैड। परेशान करने वाला था ट्रबल सम। ये हमने देखे थे इस पैराग्राफ में, जिन्हें आप भी ढूंढकर लिख सकते हैं। राइट स्टूडेंट्स, तो अब हम यहाँ पर पे देखने वाले हैं एडवर्ड ल्यूकर। जो एडवर्ड वेरल ल्यूकस ने ये जो है स्टोरी लिखी है वो क्या है, वो ऐसी बहुत ही हँसी मजाक की कहानियाँ लिखते हैं। उनके बारे में हम यहाँ पर पे पढ़ सकते हैं। उनकी जो है विभिन्न किताबें हैं उनके बारे में भी हम पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट हमें जानना है, इन प्रश्नों के उत्तर देने हैं। Why do you think the writer visited Miss Beam school? अब राइटर क्या, यहाँ पे हमें बताया गया था कि वो, वो किसी चीज का आइडिया लेने आए थे। ये हमें लास्ट की कुछ लाइन से पता चलता है। यहाँ पे उन्होंने बोला था कि मैं जितनी कल्पना कर सकता हूँ उससे भी कहीं ज्यादा अब मेरी जो है दृष्टिकोण बढ़ गया है। तो वो अपनी जो है नई लिखने के लिए, स्टोरी लिखने के लिए जो है यहाँ पर से क्या लेने आए थे, इंस्पिरेशन लेने आए थे, इसीलिए उन्होंने यहाँ पे School विजिट किया था। नेक्स्ट है यहाँ पे what was the game that every child in the school had to play? ऐसा कौन सा खेल था जो सबको खेलना पड़ता था?
अब ये बताया गया कि पूरे सत्र में बच्चों के लिए एक एक दिन होता था, lame day, blind day, deaf day and dumb day. वो खेल उन बच्चों को खेलना पड़ता था और बाकी दिनों पे बाकी बच्चों की सहायता यानी कि हेल्प करनी होती थी। Each term every child has one blind day, one lame day. Complete the line, which was the hardest, why was it hardest? कौन सा दिन सबसे ज्यादा कठोर था और क्यों? क्यों था स्टूडेंट? हमें हमारे पास फर्स्ट आंसर तो ये कि जो ब्लाइंड डे था वो सबसे ज्यादा कठोर बोला जा रहा है। क्यों? क्योंकि आपको बार-बार चिंता होती है कि आपको किसी चीज से लग जाएगी, गिर जाएंगे, प्लस आपको सहायक की भी जरूरत होती है, इसीलिए ये दिन काफी ज्यादा कठोर था। What was the purpose of the special days? इन जो है स्पेशल डेज को मनाने का, विशेष दिनों को मनाने का उद्देश्य क्या था? उद्देश्य क्या था स्टूडेंट्स? तो हमने स्टार्ट में देखा था कि जो है यहाँ पर भी सिर्फ विचार नहीं, विचारशीलता सिखाई जाती है और बच्चों को ये भी सिखाना था कि जो है दुर्भाग्य जो होता है इन लोगों का, उनके बारे में, जिससे कि एक अच्छे इंसान बनेंगे। इसके बारे में हमने इस चैप्टर में देखा था, जो कि हमें फर्स्ट और सेकंड पैराग्राफ में भी इसका आंसर मिल सकता है। ओके स्टूडेंट्स, तो ये थे हमारे इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर। हमने देखा था डिफरेंट काइंड ऑफ School लिखी है एडवर्ड वेरल ल्यूकस ने। ओके स्टूडेंट्स, तो हम अब हमें ये क्वेश्चन आंसर जो है नोटबुक में लिखने हैं। तो स्टूडेंट्स, हमने पढ़ा था जो स्टोरी, उससे हमें पता चला था डिफरेंट टाइप्स ऑफ मेथड जिससे मिस बीम उन्हें पढ़ाती हैं। तब तक आप इसे रिवाइज करते रहें और फिर नेक्स्ट जो है आप अपनी नोटबुक्स में इनके आंसर लिखेंगे। Okay students, that's all for today. Thank you and have a nice day.